हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे हैं। और मैं आपको बता दूं कि जैसे ही टेंथ और ट्वेल्थ की एग्ज़ाम को जो है रद्द किया गया है, अब जो है नज़र है विश्वविद्यालय की परीक्षाओं के ऊपर। तो विश्वविद्यालय की परीक्षाओं के ऊपर जल्द से जल्द निर्णय लिया जाएगा। उसके जो प्रूफ है मैं आपको बता दूं कि जो बैठक की जा रही है, बार बार जो है विश्वविद्यालय की परीक्षाओं को लेकर बैठक की जा रही है कि बच्चों को प्रमोट किया जाए या फिर उनकी एग्ज़ाम ली जाए। पर एक जो बात है यहाँ पर साफ साफ निकल के आ रही है कि देखो, उन्होंने टेंथ और ट्वेल्थ की एग्ज़ाम रद्द करने के बाद में भाई साहब उनके पास टाइम जो है काफ़ी बचेगा, उनके पास टाइम है और वो करवा सकते हैं यूनिवर्सिटी की परीक्षा। तो इस वजह से मैं आपको आज एक इम्पोर्टेंट न्यूज़ बताने वाला हूं जिसमें आपको पता चलेगा कि आपकी एग्ज़ाम होगी तो कैसे होगी और इस बैठक में जो है कब तक निर्णय लिया जाएगा, ये सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो आपको भाइयों एंड तक देखना पड़ेगा। और दूसरी बात मैं आपको अभी बता देता हूँ कि यार देखिए, टेंथ और ट्वेल्थ का जो प्रमोट हुए हैं या रद्द हुए हैं स्टूडेंट, तो उनके लिए काफ़ी मेहनत हमने भी की थी। हमने क्या किया कि जैसे ट्विटर पर ट्रेंड करवाया और काफ़ी बच्चों ने सपोर्ट किया। अब आप यूनिवर्सिटी के जो, जो बच्चे हैं वो सभी इस समय सोए हुए हैं, वो बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। तो यदि आप सपोर्ट करोगे तो हम ट्विटर पर ट्रेंड करवा सकते हैं। पिछले बार भी हमने ट्विटर पर ट्रेंड करवाया, काफ़ी यूट्यूब चैनल हैं उन्होंने मिलकर करवाया, तो आपने बिल्कुल सपोर्ट नहीं किया। सब बच्चे जो हैं सोए हुए हैं, कुछ भी जो है उनको पता नहीं है। आप फिर से एक कोशिश करेंगे, प्रत्येक यूट्यूब चैनल जो कि बीएससी या फिर BA की जो इन्फॉर्मेशन देते हैं या फिर क्लास चलाते हैं उनसे कहो और दोबारा से एक बार फिर से जो है कुछ किया जाए तो आप भी प्रमोट हो सकते हो, क्योंकि हालात जो हैं बहुत ख़राब हैं। आप सभी को पता है जैसे ही शहरों के अंदर कोरोना काबू में हुआ है और गांव में काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है और अभी खैर खैर केस जो हैं कम आ रहे हैं, इस वजह से एग्ज़ाम आपकी करवाई जा सकती है। तो एग्ज़ाम करवाई जा सकती है या नहीं करवाई जा सकती, ये आपको इस वीडियो में कंफर्म हो जाएगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। और वीडियो देखने से पहले मैं आपको बता दूं, आप अपने चैनल science Foundation को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर आल दबा लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको क्लासेज भी मिलेंगी और जो है न्यूज़ भी, इन्फॉर्मेशन भी मैं आपको देता रहता हूं। अब देखिए यहाँ पर देखिए, सीएम श्री शिवराज जी ने कहा कि उच्च शिक्षा विभाग एवं तकनीकी शिक्षा विभाग की परीक्षाएं गत वर्ष के अनुसार होगी। बैठक में उच्च शिक्षा मंत्री श्री डॉक्टर मोहन यादव, तकनीकी शिक्षा मंत्री श्री जो यशोधरा जी तथा स्कूल शिक्षा राज्य मंत्री इंदर सिंह जी जो हैं एसजेपी वीसी में शामिल हुए और उन्होंने जो है बैठक की। उसके अंदर उन्होंने क्या निर्णय लिए और मैं आपको बता दूं यहाँ पर निर्णय उन्होंने लिए कि जो यूनिवर्सिटी की परीक्षाएँ हैं ऑनलाइन होगी तथा ओपन बुक पद्धति पर आधारित होगी। परीक्षा ऑनलाइन ही उत्तर लिखेंगे। समय दो घंटे का होगा। मूल्यांकन में 50 प्रतिशत पिछले सेमेस्टरों तक अर्जित सीजीपीए का अधिभार मान्य किया जाएगा। परीक्षा जून एवं जुलाई में होगी तथा परीक्षा 10 दिन में आ जाएगा। परीक्षा का जो परिणाम है 10 दिन में आ जाएगा। अब आप सोच रहे हो कि एग्ज़ाम होगी हमारी कन्फर्म है, तो मैं आपको बता दूं आपकी एग्ज़ाम कन्फर्म है। सेकंड ईयर की जो एग्ज़ाम है करवाने के चांसेस अब बन रहे हैं, फर्स्ट ईयर के अभी तक कोई चांसेस नहीं है। ये जो पद्धति लागू करेंगे ऑनलाइन और ओपन बुक एग्जामिनेशन, ये सिर्फ सेकंड ईयर और थर्ड ईयर की होगी। फर्स्ट ईयर वाले इस समय नो टेंशन रहें। यहाँ पर देखिए, आगे देखिएगा कि उच्च शिक्षा की परीक्षाएं गत वर्ष के अनुसार ओपन बुक पद्धति में हो, से होगी। निर्धारित तिथि व समय पर विद्यार्थियों को ऑनलाइन प्रश्न पत्र प्राप्त होगा, जिसका उत्तर वह घर बैठे ही उत्तर पुस्तिका में लिखकर नज़दीकी संग्रहण केंद्र में जमा करा देगा। अब देखिए, आप पूछोगे कि सर ये ओपन बुक एग्जामिनेशन होती कहती है, हो, होती कैसे है? तो भाई मैं खुद ओपन बुक एग्जामिनेशन दे के बैठा हुआ हूँ यहाँ पर, तो मुझे पता है ओपन बुक एग्जाम में एक भी बंदा फेल नहीं होगा। ये मेरे से सौ परसेंट गारंटी जो है वो लिखवा के आप ले लो। मैंने ओपन बुक एग्जामिनेशन अभी लग चुकी है मेरी, और अभी एक महीने पहले यदि आप आपके परिवार में से कोई है या फिर आप भी दिए हो तो वेटनरी के एग्ज़ाम देखना। वेटनरी की जो एग्ज़ाम है वो हुई थी ओपन बुक एग्जामिनेशन। और मैं आपको बता दूं ओपन बुक एग्जामिनेशन में सिर्फ और सिर्फ जो है फॉर्मेलिटी पूरी करवा रहे हैं, सभी पास होगा, एक भी बंदा फेल इसके अंदर नहीं होगा, तो नो टेंशन रहिएगा, सभी पास होंगे। यहाँ पर इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो ये ये लागू किया जा रहा है ये कौन से स्टेट में किया जा रहा है, कौन सी यूनिवर्सिटी। तो देखिए भाई, एमपी जो है, एमपी की प्रत्येक यूनिवर्सिटी में ये नियम लागू किया जाएगा। अब आप पूछोगे यूपी, यूपी की भाई अभी तक कोई चांसेस नहीं है। यूपी में जो प्रमोट करने की मांग कर रहे हैं, यूपी की भी मैंने कल न्यूज़ दी थी। यूपी के जो कमेटी बैठाई थी और लखनऊ यूनिवर्सिटी है, उन्होंने बताया है कि भाई प्रमोट किया जाए, पर किस आधार पर किया जाए उन्होंने पूरी न्यूज़ दे रखी है। यदि आपने नहीं देखी तो कल की न्यूज़ जाके देखिए। अब रही बात आर यू राजस्थान की, तो राजस्थान की मैं बता दूं कि उन्होंने पंद्रह दिन के अंदर जो है निर्णय लेने का फैसला किया है। पंद्रह दिन के अंदर आपको पता चल जाएगा कि जो एग्ज़ाम है आपकी किस आधार पर की जाएगी। तो सभी जो विश्वविद्यालय हैं और सभी स्टेट हैं वो अपनी अपनी राय यहाँ पर दे रहे हैं, परंतु मैं आपको बता दूं सबसे इम्पोर्टेंट रहेगा यहाँ पर यूजीसी की गाइडलाइन। यूजीसी गाइडलाइन देगी, उसका आपको मैं बता दूं यूजीसी किस आधार पर गाइडलाइन देगी। यूजीसी प्रत्येक यूनिवर्सिटी कोई ना कोई नोटिस निकालेगी, उन सभी को रीड करेगी, फिर देखेगी कि कौन सा बेस्ट रहता है, क्या रहता है। उन सभी को देखकर जो बेस्ट लगेगा यूजीसी को, वही यूजीसी क्या कर देगी, लागू कर देगी। और प्रत्येक विश्वविद्यालय में, भारत के प्रत्येक विश्वविद्यालय में यूजीसी का निर्णय लागू कर दिया जाएगा। आपको पता हो सीबीएसई ने जो है एग्ज़ाम ट्वेल्थ की रद्द की तो आप सभी को पता है, फिर आरबीएससी और प्रत्येक धीरे धीरे प्रत्येक राज्य ने जो है एग्ज़ाम रद्द कर दी थी। तो इसी प्रकार यदि यूजीसी एग्ज़ाम रद्द करती है और एग्ज़ाम करवाती है तो प्रत्येक भारत के प्रत्येक विश्वविद्यालय में यही निर्णय लिया जाएगा। परंतु अभी आपके चांसेज एमपी की बता रहा हूँ मैं, एमपी में अभी चांसेज बन रहे हैं। उच्च शिक्षा की परीक्षाएँ गत वर्ष अनुसार ओपन बुक पद्धति से होगी और गत वर्ष आप सभी को पता हो तो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर की एग्ज़ाम नहीं हुई थी और थर्ड ईयर की एग्ज़ाम हुई थी। कई कई स्टेट हैं जिनमें सेकेंड ईयर की एग्ज़ाम हो गई थी और फर्स्ट ईयर की भी कुछ जो फिफ्टी परसेंट एग्ज़ाम अर्थात आधे पेपर ले लिए गए थे। इस बार एक भी पेपर नहीं लिया गया है, तो अब काफ़ी चांसेज हैं फर्स्ट ईयर को प्रमोट करने के। तो देखते हैं आगे जो न्यूज़ आएगी, मैं जल्द ही आपको अपने चैनल science Foundation पर बता दूंगा। तो इस वजह से घबराएं ना, कोई टेंशन ना लें। आपकी जो एग्ज़ाम होगी तो कोई टेंशन ना है कि आप फेल होगे, कोई भी बच्चा फेल नहीं होगा। ये आप मेरे से सौ परसेंट यहाँ पर गारंटी है, लिखवा के ले लो, मैं आपको लिख के देता हूँ, कोई भी फेल नहीं होगा बंदा। यदि ओपन बुक एग्जामिनेशन होती है या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होते हैं, भाई ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन यूनिवर्सिटी में होंगे तो खूब वहाँ पर चिट चलेगी, खूब टिपाई चलेगी, खूब टिपेंगे बच्चे ओपन वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में। सिर्फ और सिर्फ यदि ऑफलाइन एग्जाम आपकी होती है पिछले जो सालों की तरह होती थी, तो उसके अंदर आपको परेशानी होगी एग्ज़ाम क्रैक करने में, अर्थात एग्ज़ाम क्लियर करने में, ये परेशानी नहीं होगी यहाँ पर। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको जो है न्यूज़ अच्छी लगी होगी, तो इसे शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको जो है इसी चैनल पर अभी बीएससी की क्लासेज जो हैं लगने वाली हैं, थोड़े दिन में स्टार्ट करने वाले हैं। आपके एग्ज़ाम का जो सिलसिला है वो सही हो जाए फिर हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो जय हिंद, वंदे मातरम, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।